Hello everyone and welcome to OnlyIAS। स्वागत है आपका 30 March की Editorial Discussion में। सुमित सर आज ये सेशन अटेंड नहीं कर पाएंगे किसी कारण से और कल से वो दोबारा से कंटिन्यू करेंगे, तो उनके एब्सेंस में मैं आपके साथ ही सेशन करूंगा। तो देखते हैं आज के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। जो पहला इंपॉर्टेंट आर्टिकल है वो बात करता है Ad-hoc Judges की अपॉइंटमेंट को लेकर High Court में। हमें पता है कि इंडियन जुडिशरी में हाई कोर्ट्स में और सबॉर्डिनेट कोर्ट्स में बहुत सारी वैकेंसीज हैं, बहुत से केसेस पेंडिंग हैं। तो ये आर्टिकल उसके बारे में बात करता है। यहाँ हमें क्या समझना है कि एक ये न्यूज़ क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है और क्या-क्या प्रोविजंस हैं Ad-hoc Judges को लेके। पहली बात कि Ad-hoc Judges होते कौन से हैं, तो ये वो जजेस हैं जो परमानेंट जज नहीं है, इनको कुछ टाइम के लिए अपॉइंट किया जाता है कुछ केसेस को रिजॉल्व करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल टैक्स पॉलिसी के ऊपर मान लीजिए बहुत से केसेस अटके पड़े हैं सरकार के किसी विभाग के साथ लोगों के ऊपर, तो वहाँ आप किसी एक जज को अपॉइंट करेंगे कुछ समय के लिए उस तरह के केसेस को देखने के लिए। तो जो Ad-hoc जज अपॉइंट होंगे इनकी क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, क्या-क्या प्रोविजंस हैं और क्या वजह है कि इतनी पेंडेंसी क्यों है, इन सबको हम समझेंगे इसमें। इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इसलिए आपसे मैं उम्मीद करूंगा आप इसको डिटेल में पढ़ेंगे। तो पहली बात आती है कि क्यों न्यूज़ में है आर्टिकल। तो इसकी न्यूज़ में होने की वजह यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि भाई आप जल्दी से रिटायर्ड जजेस कुछ हायर करिए ताकि जो High Court में लंबी पेंडेंसी है, इतने केसेस अटके पड़े उनको खत्म किया जा सके। और अगर मैं आपसे पूछूं कहीं भी कोई चीज़ पेंडेंट, पेंडेंस क्यों, पेंडेंसी क्यों इतनी हाई है, क्यों भाई इतने केसेस अटके पड़े हैं, क्यों पुलिस में अगर हम बात करें तो वहाँ पे केसेस अनरिजॉल्व्ड हैं या कई फाइलें क्यों अटकी रहती हैं, तो इसके पीछे पहली वजह ये होती है पेंडेंसी की कि लोग नहीं होते, वर्कफोर्स कम होती है। आपको वर्कफोर्स कम होने के लिए एक आंकड़ा चाहिए अपने आंसर्स में लिखने के लिए। तो लॉ मिनिस्टर ने कोट किया था कि 1080 पोस्ट में से 419 पोस्ट तो अभी तक खाली है, मतलब मोर देन 40% आपकी सीट्स जो हैं अभी तक वेकेंट है। इतनी ज़्यादा वैकेंसी अगर होगी कोर्ट के जजेस के एरियाज में तो कोई न्याय करेगा कैसे, फैसला सुनाने के लिए जज ही उपलब्ध नहीं है। तो जो जजेस ऑलरेडी हैं उनके ऊपर वर्कलोड बढ़ जाएगा, बहुत ज़्यादा वर्कलोड बढ़ जाएगा, तो वो क्या करेंगे, कहेंगे कि भाई आप अगली तारीख पे आइए, पहले हम इंपॉर्टेंट केसेस को रिजॉल्व करेंगे। तो इस वजह से पेंडेंसी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। तो सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा बोला कि इस पेंडेंसी को कम करने के लिए हम कुछ Ad-hoc Judges को अपॉइंट कर सकते हैं। Ad-hoc Judges वो जज होंगे जो पहले ही जजेस थे High Court के, अब रिटायर हो चुके हैं, उनको दोबारा कुछ टाइम के लिए हायर किया जाए। कुछ विशेष तरह के लॉ का कोई केस अगर है, टैक्स पॉलिसी हो गई, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट में एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूँ, अगर उन्हें सॉल्व करने के लिए आप कुछ Ad-hoc Judges को अपॉइंट करिए, वो उन केसेस की सुनवाई करेंगे और जल्दी से जल्दी निपटारा करके मुक्ति दे देंगे उनको। प्रॉब्लम क्या आ रही है पेंडेंसी को लेके, आप देखिए वैकेंसी कितनी ज़्यादा हाई है, जो बड़े जहां ज़्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी है, फॉर एग्जांपल पटना, कैलकाटा, राजस्थान, यहाँ मोर देन 50-55% से ज़्यादा लोग सीटें खाली हैं, मतलब High Court आधे से भी कम स्ट्रेंथ पे काम कर रही है, तो वहाँ ऑब्वियसली ज़्यादा केसेस अटके पड़े होंगे और वो बढ़ते चले जाएंगे। तो पहले ये देखते हैं कि चलिए Ad-hoc Judges अपॉइंटमेंट की बात हुई है, तो यहाँ सुप्रीम कोर्ट की सजेशंस क्या क्या है। सुप्रीम कोर्ट ने बताया है कि हमें जब भी अपॉइंट करना है किसी Ad-hoc जज को, तो कुछ इस तरह Ad-hoc Judges को अपॉइंट किया जाए कि उनकी जो पोजीशन है, उनकी जो हायरार्की है, ऐसा नहीं है कि कोई Ad-hoc Judges आया है, पहले रिटायर्ड थे वो, अब दोबारा उनको अपॉइंट किया गया तो उनको सीनियर मोस्ट जज बना दिया जाए, ऐसा नहीं होता। कोई व्यक्ति रिटायर हो गया, अगर कोई जज रिटायर हो गए तो उनकी जो रैंक है वो खत्म हो जाती है। जब दोबारा आएंगे तो ऐसा जूनियर मोस्ट जज वो उनको अपॉइंट किया जाएगा, उनकी हायरार्की सबसे लोअर लेवल पे होगी। दूसरी, किस तरह सेलेक्ट किया जाएगा उनको, तो देखा जाएगा कि भाई जो, जो रिटायर्ड जजेस हैं उनमें से किस तरह के केसेस को सॉल्व करना है, वहाँ किसके पास एक्सपर्टीज है, जिसके पास भी उस प्रति, उस पर्टिकुलर फील्ड में, मान लीजिए लॉ की, लॉ में अगर मान लीजिए इलेक्ट्रिसिटी के केस हो गए, टैक्सेशन की पॉलिसी हो गई, या फिर ज़मीनी विवाद है, जो भी तरह है, वहाँ पर जिसके पास एक्सपर्टीज है उनको जल्दी से जल्दी हायर किया जाए ताकि वो पेंडेंसी को कम कर सके कम समय में। उसके बाद वो फिर ऑब्वियसली रिटायर हो जाएंगे। और ये भी कहा जाता है कि अगर किसी केस में पेंडेंसी 10 या 8 साल से ज़्यादा चली जाती है तो जो चीफ जस्टिस हैं वो किसी एक जज को अपॉइंट कर सकते हैं, और वो जज का जो टेन्योर है, ऐसा नहीं कि भाई हमने एक साल के लिए अपॉइंट किया वो एक साल के लिए ही होंगे। अगर केसेस लंबे खिंच रहे हैं तो वो काफ़ी समय तक रह सकते हैं। ये हो गई सुप्रीम कोर्ट के सजेशंस क्या हैं। याद रखिए मोस्टली गाइडलाइंस हैं ये ऐसे, और ऐसा कहने की वजह ये है कि भाई कोई व्यक्ति अगर नया आ रहा है, कोर्ट में भर्ती हो रहा है, तो अच्छी बात है कोई परमानेंट जज आ रहे हैं, पर जजेस की अपॉइंटमेंट का प्रोसीजर जो है, जो प्रक्रिया है, बहुत स्लो है, काफ़ी टाइम लगता है। तो इसलिए उम्मीद की जा रही है कि Ad-hoc Judges को जल्दी अपॉइंट किया जाएगा और उनके पास पहले एक्सपर्टीज होगी, वो समझ रहे हैं लॉ कैसे काम करता है, क्या जजमेंट दी जाती है, उनके पास अंडरस्टैंडिंग है, तो ईजिली वो पेंडेंसी को जल्दी से जल्दी कम कर सकते हैं। अब ये तो बात हो गई भाई क्या गाइडलाइंस है, पर क्या संविधान में इसके लिए कोई प्रोविजन है? तो हाँ बिल्कुल है। देखते हैं क्या प्रोविजन है। आर्टिकल 224 ए के तहत ये प्रोविजन दिया गया है कि जो चीफ जस्टिस है High Court के या किसी भी स्टेट के High Court के जो चीफ जस्टिस हैं वो प्रेसिडेंट की कंसेंट मिलने के बाद किसी भी जज को अपॉइंट कर सकते हैं High Court के जज के रूप में किसी, किसी भी लॉ को रिजॉल्व करने के लिए। और आर्टिकल 128 बात करता है रिटायर्ड जज को एज अ जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट बनाने के लिए, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन में पहले से प्रोविजन दिया गया है संविधान में कि अगर Ad-hoc Judges की जरूरत पड़ रही है तो आप उनको अपॉइंट कर सकते हैं और वो फैसले सुना सकते हैं, क्योंकि तब भी ये देखा गया था कि समस्याएं आगे खड़ी हो सकती हैं। अब आते हैं इस बात पे कि मुद्दा ये उठा क्यों, पेंडेंसी हाई है इसलिए ऐसी बात की जा रही है, वरना अगर जैसे मान लीजिए सिविल सर्विसेज है या बाकी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स है, आप ऐसा नहीं कहते कि पुराने आईएएस को आप दोबारा अपॉइंट कर लो, मगर क्या है कि यहाँ प्रोसीजर बहुत लंबा है, केसेस बहुत से पेंडिंग है। पेंडेंसी क्यों हाई है भाई? पेंडेंसी इसलिए हाई है, एक तो पहले वर्कफोर्स कम है, वैकेंसी बहुत ज़्यादा है, इसके बाद ये आदत रहती है कि कई सारी एडजॉर्नमेंट्स मांगी जाती है, तारीख पे तारीख वाला जो डायलॉग है वैसा हो जाता है कि लोअर कोर्ट खासतौर पे काफ़ी ज़्यादा एडजर्न करती रहती है केसेस को, उससे केसेस बढ़ते चले जाते हैं। फिर गवर्नमेंट अक्सर कहा जा रहा है कि इंडिया का ऑलमोस्ट जितने केसेस कोर्ट में अराउंड 40 से लेकर 60% केसेस गवर्नमेंट ही लड़ रही होती है, कभी बिजली के बिल को लेके, कभी ज़मीनी विवाद, यहाँ तक कि रेलवेज का अकेले अराउंड 66,000 केसेस रेलवेज ने फाइल कर रखे हैं लोगों के खिलाफ। कभी रेलवे का बिल नहीं भरा, रेलवे की ज़मीन पे किसी का कब्जा है, रेलवेज के कॉन्ट्रैक्ट का केसेस है, बिजली विभाग के केसेस हो गए, हर तरह के डिपार्टमेंटल केस बहुत सारे हैं। और क्योंकि इंडिया की जुडिशरी में एक ही सेटअप है, सिंगल जुडिशरी है, तो गवर्नमेंट अकेले इतने सारे केसेस फाइल करती रहती है। यहाँ तक कहा जा रहा है कि कई ऐसे ऑर्डर्स भी ड्राफ्ट होते हैं, कुछ ऐसी पॉलिसी लॉन्च कर दी गवर्नमेंट ने जहाँ पर ध्यान नहीं रखा कि भाई इसकी वजह से जैसे ये पॉलिसी लागू होगी आधे लोग गैरकानूनी हो जाएंगे, तो उनके खिलाफ फिर आप लॉ लाएंगे, उन सब के खिलाफ केस करेंगे, फिर पेंडेंसी बढ़ती चली जाएगी। और इकोनॉमिक सर्वे ने 18-19 में ऐसा कहा था, कई ऐसे ऑर्डर्स ड्राफ्ट किए जाते हैं जहां की 4.7% जीडीपी का जो हिस्सा है उन्हीं चक्करों में चला जाता है। इसके अलावा गवर्नमेंट एक तो भाई बहुत सारे केसेस अपने तरफ लेके बैठी हुई है, गवर्नमेंट चाहे तो वो उसको जुडिशरी में जाने के बजाय कोई और अलग तरीके से भी रिजॉल्व कर सकती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर सरकार का बिजली का बिल किसी का जमा नहीं है, सरकार को क्या काम है कि भाई वो बिजली का बिल दे दे। किसी व्यक्ति का दस हज़ार का रुपए का बिजली का बिल बाकी है या या पाँच हज़ार रुपये का उसका कोई फाइन बाकी है, उसके लिए सरकार उस पर केस करेगी, वो कोर्ट में जाएगा, सरकार का वकील वहां समय व्यस्त करेगा, कोर्ट की कार्रवाई में सरकार एक लाख रुपए खर्च करती है, पाँच साल का टाइम जाता है, तब जाके वो दस हज़ार रुपये जमा होते हैं। भाई इतना पंगा सरकार लेगी, इतना इतने अपने रिसोर्सेज को व्यर्थ करेगी, इससे बेहतर है उनके साथ बात की जाए कि भाई आपको हम कोर्ट तक नहीं ले जाएंगे, आप हमें कम से कम आठ हज़ार दे दो या सात हज़ार दे दो, जितना दे सकते हो। एज एन एग्जाम्पल, अब कॉर्पोरेट्स के को लेके ये बातें करते हैं, आपको जरूरत क्या है सरकार को? सरकार को जरूरत है कि उनके जो पैसे हैं उनको मिल जाए, या तो वो कोर्ट में एक लाख दस लाख रुपए खर्च करें और तब जाके उनको सात हजार रुपए मिले दस साल बाद, या आज वो सात हजार रुपए लेके शांत बैठ जाए कि भाई चलो अभी तो हम केस नहीं कर रहे, अगली बार ऐसा हुआ तो हम तुम पे एक्स्ट्रा फाइन लगा देंगे। कुछ इस तरह की प्ली बार्गेनिंग हो सकती है, राइट। इसके अलावा बजट बहुत कम दिया जाता है कोर्ट्स को, कोर्ट की मशीनरी, इक्विपमेंट्स, कोर्ट का इंफ्रास्ट्रक्चर बुरा हाल है सबका। और इंडिया की जुडिशरी में केवल 0.08 से लेकर 0.09% ऑफ जीडीपी का ही जो बजट है वो जुडिशरी को दिया जाता है। इतना बजट कम सिर्फ चार देशों में है, जापान, नॉर्वे, ऑस्ट्रेलिया और आइसलैंड। एक तो पहली बात इन देशों में लोग ही नहीं है, बहुत कम जनसंख्या है। दूसरी, इनके साथ पेंडेंसी की प्रॉब्लम नहीं है, इसलिए इनका काम चल जाता है। इंडिया का वो केस नहीं है। और हमारे देश में असेसमेंट की सुविधा नहीं है। कोई जो लेजिस्लेशन आया, कोई लॉ आया, ये नहीं देखा जाता कि इस लॉ की वजह से कितने चीज़ें गैरकानूनी अपने आप ऑटोमेटिकली बन जाएंगी, फिर उन पर केस फाइल करना पड़ेगा, कोर्ट की पेंडेंसी बढ़ेगी, लिटिगेशन बढ़ेगा, लिटिगेशन पर ध्यान नहीं दिया जाता। और ऑब्वियसली पांचवा पॉइंट जो इंपॉर्टेंट है, जुडिशियल अपॉइंटमेंट होती ही नहीं है, बहुत डिलेड है। जो कोलेजियम फैसला देता है, गवर्नमेंट उसको अप्रूव करने में बहुत टाइम लगा देती है, जो स्ट्रेंथ है वो हमेशा कम रहती है, और ये जो प्रोसेस डिले होता रहता है इसकी वजह से केसेस बढ़ते चले जाते हैं। ये हो गई कोर कहानी। अब हम आगे कैसे बढ़ेंगे, इसके लिए आवश्यकता है कि हम एक अपॉइंटमेंट सिस्टम बनाएं जो कि बिना डिले के काम करे, बिना लाग लपेट के वो जैसे बाकी जगह काम होता है अपॉइंटमेंट्स का सीधा सीधा चलता रहे। और हो सके तो ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज जिसकी जिसका प्रयास सरकार ने पहले भी किया था वो दोबारा आया जा सके, ताकि ईजिली इंडिया में एक बेहतर जुडिशियल सिस्टम किया जा सके। और एक प्रॉपर टाइम फ्रेम होना चाहिए, कितने समय में जजेस को अपॉइंट किया जाएगा, कितने समय में वो सुनवाई करें, ऐसा भी एक रिकमेंडेशन होना चाहिए। और हो सके तो हमें मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना चाहिए, जैसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हो गई, या फिर अगर जो सबूत है या जो जज है वो कहीं एक जगह प्रेजेंट नहीं है फिजिकली तो वेब कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू वो काम हो सके। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या एआई का इस्तेमाल भी हम कर सकते हैं ताकि जल्दी से जल्दी हम जुडिशियल ऑफिसर्स को ट्रेन भी कर पाएँ, वैकेंसीज को भी फुलफिल कर पाएँ और जजमेंट जल्दी से जल्दी पूरी भी की जाए। Justice delayed is justice denied. अगर आप जस्टिस देने में न्याय पहुंचने में देरी हो रही है, इसका मतलब न्यायवान नहीं ही पहुंच रहा है। तो ये तरीके हैं। इसके अलावा आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट, जैसे मैंने आपको वो टैक्स का एग्जांपल दिया था कि दस हज़ार की लाइसेंस फीस लेने के लिए सरकार एक लाख रुपए खर्चती है, उससे बेटर है आप आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट कर लें। प्ली बार्गेनिंग का सेटअप होता है, अमेरिका वगैरह में चलता है, प्ली बार्गेन आप कर सकते हैं कि भाई चलिए इतना ले दे के आप इतना हमें फाइन दे दीजिए, अगर इसके बाद आपने दोबारा कानून तोड़ा तो आपको हम एडिशनल फाइन करेंगे। या इसके अलावा जो डिस्प्यूट रेजोल्यूशन बॉडीज हैं, अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन बॉडीज बनाई जा सकती है। मतलब जैसे कोई एक तरह की, जब से जैसे सरफेसी एक्ट जब बना था तो उससे बैंकिंग को लेकर काफ़ी चीज़ें अलग हट गई थी जुडिशरी से। तो इस तरह के हम कर सकते हैं जहाँ स्पेशल केसेस हमारे ट्राइब्यूनल्स हो, जहाँ कुछ तरह के केसेस सॉल्व किए जाएं, जब उनमें बहुत बड़ा अमाउंट हो या कुछ बहुत बड़ी समस्या हो तभी वो जुडिशरी की तरफ जाएं। तो ये तरीके हैं जिसके थ्रू हम या तो आर्बिट्रेशन या फिर कॉन्सिलिएशन भी एक अप्रोच हो सकती है, यानी पारिवारिक कुछ मामले हैं, सिविल डिस्प्यूट्स है, उसके लिए सिविल डिस्प्यूट रेजोल्यूशन के लिए आप आर्बिट्रेशन का सहारा ले सकते हैं, कॉन्सिलिएशन का सहारा ले सकते हैं, जहां लोग बातें कर कर, जहां एक एक बॉडी बना के जो उसको लेकर वाद विवाद करके या तरीके से इसको सॉल्व किया जा सकता है। अगर वो अटके मामला तब जाके कोर्ट जाए। तो इस तरह से जुडिशरी के ऊपर प्रेशर कम हो सकता है। तो हमने इस आर्टिकल के कई आयामों को कवर किया और यही एक तरीका हो सकता है कि आप अच्छे से जो वर्कफोर्स है उसको वैकेंसी कम करें, उसका प्रोसेस फास्ट करें और अलग अलग मैकेनिज्म जो हो सकते हैं केसेस को सॉल्व करने के वो अपनाए जाएं। अगला आर्टिकल जो हम जिसके बारे में हम बात करेंगे वो बात कर रहे हैं GM Crops के बारे में, यानी Genetically Modified टेक्नोलॉजी के बारे में। बात यह है कि लगातार इंडिया में विरोध किया जा रहा है GM सीड्स का और सरकार ने भी कुछ इस पर अगला कदम नहीं उठाया। तो हम यहाँ पढ़ेंगे क्या क्या प्रॉब्लम्स है इसके बारे में, क्या है बीटी कॉटन, बीटी मस्टर्ड और क्या ये विवाद है पूरा का पूरा। सबसे पहले बात आती है GM सीड्स की। देखिए, जो नॉर्मल प्लांट को ग्रो करने का तरीका होता है, सेम जीन के आप दो प्लांट को ब्रीड कराते हैं, उनकी ब्रीडिंग होती है तो उससे एक नया सीड बनता है, आप उसको बोते हैं, फिर उससे पौधे बनते हैं, जो नॉर्मल तरीका होता है। लेकिन जब Genetically Modified क्रॉप होती है तो उस प्लांट के जीन के साथ, जीन के जीन के अंदर, जैसे आपके भी अंदर जीन है या मेरे भी अंदर जीन है, तो वो जीन हमारे डिसाइड करता है कि हमारी कैसा बॉडी का कलर होगा, किस तरह का हमारा स्ट्रक्चर होगा।
जो हमारी इनहेरिटेंस आती है वो जीन से आती है। तो जीन जेनेटिक मॉडिफिकेशन के समय में हम जो जीन का स्ट्रक्चर है उसको बदल देते हैं, उसको बदल के उनके अंदर एक, एक जब मॉडिफाई करना होता है तो हम एक दूसरी तरह का जीन ऐड करते हैं कि एलियन जीन। जो उस एलियन जीन को क्यों ऐड किया जाता है? एक जीन को निकाल के मान लीजिए एक आप कॉटन का बीज है, उसकी जीन को आपने बदलने के लिए बाहर से एक जीन ऐसा ऐड किया जिससे कि वो जो कॉटन अब बड़ा होगा तो उसके अंदर एक विशेष फीचर आ जाएगा, विशेष शक्ति आ जाएगी जिसके थ्रू वो कुछ बैक्टीरिया से रेसिस्टेंट हो जाएगी। उसके अंदर से कुछ जहर निकलेगा जो उसको नुकसान नहीं करेगा, लेकिन एक बैक्टीरिया अगर आए तो उसको मार देगा। तो ये किया जाता है जेनेटिक मॉडिफिकेशन में कि आप जीन को बदल दें, जीन में कुछ बदलाव करें, कुछ बाहर से एडिशनल ऐड कर दें या कुछ काट के हटा दें उस जीन के अंदर से, ताकि वो वो जो पौधा बड़ा हो या जो उसके बाद जनरेशन उसकी आए वो सारी मॉडिफाइड हो, उसको कुछ चीज़ों से खतरा ना हो। ये बेसिक कहानी है जेनेटिक मॉडिफिकेशन की। अब इंडिया में गेम क्या है ये देखिए। इंडिया में नॉर्मली Genetically Modified Crops को ग्रो करना पहले इलीगल माना जाता था। पहला जो जिसी प्लांट को मिला वो था कॉटन, यानी GM कॉटन, और केवल Genetically Modified कॉटन क्रॉप ही अलाउड है इंडिया में। इसके लिए भी बहुत बड़ी जंग लड़ी गई थी, पहले वो भी अलाउड नहीं था, किसानों ने विरोध प्रदर्शन किया क्योंकि बहुत सारा जो कॉटन था इंडिया का बर्बाद हो जाता था एक पिंक बुलवॉर्म के कारण, और उसकी वजह से इंडिया का जो ग्रोथ रेट था, मार्केट कैपिटल था, घटता जा रहा था। बाकी देशों में GM कॉटन ग्रो किए जाते थे और वो इंडिया से बहुत आगे निकल गए थे। तो बहुत से किसानों ने विरोध किया, कोर्ट केसेस हुए, तब जाके इंडिया में अलाउ किया गया कि भाई चलो ये बीटी कॉटन ग्रो करने दिया जाएगा, जिसके अंदर आप बैक्टीरियम बैसिलस थुरिंजिएंसिस नाम का ऐड करते हैं, जो कि उसको एक विशेष तरह का एक टॉक्सिक जहर बनाता है उसके अंदर, जो कि जो बुलवर्म है उसको मार देता है। तो वो जहर आपके लिए नुकसानदायक नहीं है या फिर उस पौधे के लिए नुकसानदायक नहीं है, वो स्पेसिफिकली उस पेस्ट के लिए हानिकारक है। तो कहा यह जा रहा था कि भाई इस तरह से जैसे बीटी कॉटन ग्रो करना शुरू किया इंडिया ने, तो इंडिया में कॉटन बहुत ज्यादा ग्रो होना स्टार्ट हुआ, इंसेक्टिसाइड्स की खपत कम होने लग गई, लोग कम कीटनाशक इस्तेमाल करने लग गए क्योंकि वो रेसिस्टेंट थे, प्रोडक्शन बढ़ा और इंडिया टॉप में पहुंच गया कॉटन प्रोड्यूसिंग कंट्रीज में दोबारा एक बार फिर से। इसी तरह से कुछ और कॉटन की कुछ और क्रॉप्स की बात हुई, जैसे बीटी ब्रिंजल, ये एक ऐसी ऐसा एक बैंगन की ऐसी ब्रीड है जिससे कि आप जो बैक्टीरियाज हैं, जो पेस्ट हैं, उनसे बचा सकते हैं अपने क्रॉप्स को। और मस्टर्ड यानी सरसों, डीएमएच मस्टर्ड, इसको भी मॉडिफाई करके ट्राई किया गया कि भाई कैसे वो सेल्फ पॉलिनेट करेगा और कैसे वो अपने आप को बचा पाएगा बाकी पेस्ट से। तो ये सब क्रॉप्स की बात चल रही थी, लेकिन प्रॉब्लम ये हुई कि इन सब पे रोक लग गई सिवाय कॉटन के। ऐसा क्यों हुआ इसके बारे में जानते हैं। देखिए, इंडिया में GM Crops को लेकर समस्या ये है कि पहले एक इस चीज़ को समझने से पहले हम थोड़ा सा समझते हैं कि GM Crops क्यों इंपॉर्टेंट है। देखिए, पहले ऐसा कहा जाता था कि जो दुनिया की पॉपुलेशन है वो ग्रो करती है जियोमेट्रिकली, यानी जो दो लोग हैं उनके उनके दो बच्चे होंगे, फिर दो से उनके दो दो होंगे तो चार हो जाएंगे, ठीक है, फिर चार के सबके दो दो होंगे तो कैसे हो जाएंगे, आठ हो जाएंगे। इस तरह से वो सोलह, इस तरह से बढ़ते चले जाएंगे, आठ, सोलह, इस तरह वो बढ़ते चले जाएंगे। तो जो प्रोग्रेशन है वो होती है जो जो मैट्रिक प्रोग्रेशन, यानी दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह, इस तरह से बढ़ते चले जाएंगे। लेकिन जो क्रॉप्स हैं, अभी हम दो किलो बोएंगे, फिर दो किलो और तो चार किलो, फिर दो किलो और छः किलो, इस तरह की ग्रोथ होगी। यानी जो पॉपुलेशन बढ़ेगी वो ज्योमेट्रिकली बढ़ेगी, बहुत ज़्यादा विस्फोट होगा, और जो हमारा प्रोडक्शन होगा क्रॉप्स का वो अर्थमेटिक होगा, वो धीरे धीरे बढ़ेगा। तो एक पॉइंट आएगा कि जब हमारा पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी होगी कि हमारे क्रॉप्स की ग्रोथ, हमारे एग्रीकल्चर की ग्रोथ उससे मैच नहीं कर पाएगी और लोग भूखे मर जाएंगे। ये पहले कॉन्सेप्ट था, इसे कहते हैं माल्थसियन थ्योरी। माल्थस नाम के एक व्यक्ति थे, उन्होंने ये थ्योरी दी थी। लेकिन thanks to science and technology हमने हाइब्रिड सीड्स डेवलप किए, हमने ऐसे इक्विपमेंट्स बनाए ताकि हमारी क्रॉप की ग्रोथ हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ से बहुत ज़्यादा हो गई, हमने बहुत ज़्यादा क्रॉप्स उपजाए और अब ऐसी कोई समस्या है नहीं। लेकिन जैसे जैसे पॉपुलेशन की डेंसिटी बढ़ती जा रही है, दबाव बढ़ता जा रहा है, तो हमें पता है कि जो नेचुरल तरीके हैं पौधों के, जो नेचुरल सीड्स हैं, उनसे जितना क्रॉप उपजता है उससे हमारा काम चलने वाला नहीं। हमें टेक्नोलॉजी चाहिए और हमें GM Crops, हाइब्रिड सीड्स चाहिए होते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन हो सके कम ज़मीन पे, ताकि बाकी ज़मीन पे हम घर बसा सकें। ये बेसिक बैकग्राउंड है। अब कहानी आई GM Crops के बारे में। देखिए इंडिया में GM Crops बहुत कम बोए जाते हैं, अलाउड ही नहीं है, राइट। तो इंडिया में GM ट्रायल्स 2010 तक चल रहे थे, फिर उसके बाद बैन कर दिया गया, कई लोगों ने विरोध प्रदर्शन किया इस वजह से। टेस्टिंग के लिए को लेके कई लोगों ने इसके खिलाफ लड़ाइयाँ लड़ी और फिर भी ये आगे नहीं बढ़ा और इंडिया में ट्रायल्स बंद कर दिए गए। बीटी ब्रिंजल, GM मस्टर्ड, इनको लेके मुद्दे क्या हैं? देखिए सबसे बड़ा मुद्दा ये है, कहा जा रहा है कि जो ये सीड्स होते हैं ये ये टर्मिनेटर सीड होते हैं। नॉर्मली आप एक बीज को बोते हैं, उससे दूसरा पौधा बनता है, फिर आप बीज को रख लेते हैं, फिर उसे बोते हैं, फिर आपकी फसल होती है। ये अक्सर टर्मिनेटर होते हैं। हर साल आपको बोने के लिए नए सीड्स लेने पड़ेंगे और सीड्स किसी एक कंपनी की होगी, जैसे मोसेंटो एक फेमस कंपनी है, बहुत बड़ी एमएनसी है, इसके पास इसका आईपी है, मतलब इसके पास इसकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है। कहा जा रहा था कि मोसांटो की मोनोपोली हो जाएगी, वो सब कुछ कंट्रोल करेगी, किसानों को सीड्स नहीं मिलेंगे और वो आत्महत्या कर लेंगे, सीड्स बहुत महंगे हो जाएंगे एक पॉइंट ऑफ टाइम के बाद। जब मोसेंटो को पता लगेगा कि सब इसी के सीड्स इस्तेमाल करें, उनके दाम बढ़ा देगी, मोनोपोली आ जाएगी, टर्मिनेटर सीड्स हैं। और दूसरा इनका कहना है कि ये प्रकृति के खिलाफ है, नेचुरल नहीं है सीड्स, और हमें पता नहीं कि आगे म्यूटेशन ना हो जाए जीन में, तो इंसानों पे इसका दुष्प्रभाव हो सकता है, अभी हमें ट्रायल की जरूरत है, हमें पता नहीं। ये सब विवाद था। और प्रॉब्लम यह है कि जैसे मस्टर्ड की जो बात करी, जो मस्टर्ड सीड्स थे वो इंडिया की दिल्ली यूनिवर्सिटी में ही डेवलप किए गए थे, तो वो सरकारी एक तंत्र के अंदर है, तो कोई आईपी का समस्या नहीं था, फिर भी उसका विरोध किया गया कि it's not safe for humans. लेकिन इसके लिए कोई साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन अभी तक एक्सप्लेनेशन दी नहीं गई है। तो ये मेन मुद्दे हैं इसको लेके। अब देखिए इंडिया में लीगल पोजीशन क्या है इसकी, कि इंडिया में एक जीईएसी है, जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी, जो डिसाइड करती है कि भाई GM Crops को अलाउ किया जाए या नहीं। याद देखिए क्वेश्चन प्रीलिम्स में एक बार आ चुका है, कौन सी बॉडी है, तो जीईएसी यानी जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी। 2002 में इन्होंने बीटी कॉटन को अलाउ किया था और आज इंडिया में 95% जो कॉटन है वो बीटी कॉटन ग्रो किया जाता है। क्यों? सीधी सी बात है भाई, इस कॉटन पे बलवम का अटैक नहीं होगा, ज्यादा रेसिस्टेंट है, अच्छा प्रोड्यूस देती है। और अगर प्रॉब्लम यह है कि अगर आप कोई GM वेरिएंट यूज़ करें जो कि अलाउड नहीं है तो आपको पाँच साल तक की जेल हो सकती है, एक लाख का जुर्माना हो सकता है, क्योंकि कहा जाता है कि वो हानिकारक हो सकता है पृथ्वी के लिए भी और जीवों के लिए भी। तो ये समस्याएं रही हैं GM Crops को लेकर। अभी की बात यह है कि आप देख रहे हैं कि GM Crops ग्रो करने लग गए इंडिया में, और कई जगह क्योंकि अब लोगों को पता है कि GM Crops में आप काम करें सरकार आपको फाइन कर देगी, जेल भेज देगी, तो लोग टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट नहीं कर रहे। अगर हम टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट नहीं करेंगे तो भाई आगे जाके हमारी जनसंख्या बढ़ेगी, ज़मीन की कमी होगी, तो हम कैसे वो चीज़ें ग्रो कर पाएंगे जहाँ हमें ज़्यादा की ज़्यादा ज़रूरत है। हम फील्ड ट्रायल भी नहीं कर रहे, ट्रायल करेंगे तभी तो हम टेक्नोलॉजी पे इन्वेस्ट कर पाएंगे। समस्या ये कि ट्रायल भी बंद है। तो कहा जा रहा है कि जो बीटी कॉटन की महा सक्सेस था, मतलब इतनी सक्सेसफुल रही है, उसको देखने के बावजूद भी गवर्नमेंट फैसला नहीं पा रही। क्यों? क्योंकि एक्टिविस्ट कई और पॉलिटिशियन कई लोग इसके विरोध में हैं। तो ऑथर का ऐसा कहना है कि जो एक्टिविज्म है ये गलत डेटा शो कर रहा है। असली डेटा के हिसाब से कहा जाता था कि भाई जैसे मोसांटो या माइको का जॉइंट वेंचर था बीटी कॉटन जो इंडिया में लाया गया, कहा जा रहा था कि ये मोनोपोलाइज कर लेगा, किसानों के लिए सस्टेनेबल नहीं रहेगा, जबकि किसान इसको ग्रो करना चाहते हैं। India largest second largest exporter बन गया। और जो पेस्टिसाइड की यूजेज है, जो एक्टिविस्ट थे ये कहते थे कि जब आप बीटी कॉटन वगैरह ग्रो करेंगे तो इससे पेस्टिसाइड का यूज बढ़ जाएगा, फर्टिलाइजर ज़्यादा यूज होगा नेचुरल क्रॉप के मुकाबले। लेकिन डेटा ऐसा शो करता है कि जब आप GM Crops यूज करते हैं तो इंसेक्टिसाइड्स का यूज, पेस्टिसाइड्स का यूज घट जाता है। और ये हमारे पास डेटा भी है, पहले 158.7 केजी हेक्टेयर यूज होता था, अब केवल 180 किलोग्राम हेक्टेयर 2012 में यूज हो रहा है। तो कोई उतना ज़्यादा ग्रोथ यूज नहीं हुआ। ये जो चेंजेस आपको देखने को मिल भी रहे हैं इसलिए हो रहा है कि पहले बहुत कम कॉटन ग्रो किया जाता था, अब बहुत ज़्यादा कॉटन ग्रो किया जा रहा है। ज़्यादा कॉटन ग्रो होगा तो थोड़ी रिक्वायरमेंट तो बढ़ेगी, लेकिन यहाँ ऐसा तो नहीं है 160 किलोग्राम पर हेक्टेयर बढ़ के 300 किलोग्राम हेक्टेयर हो गया, ऐसा नहीं हुआ। जो थोड़ी सी ग्रोथ आपको देखने को मिल रही है बीस, 20 किलोग्राम हेक्टेयर के आसपास, वो इसलिए हो रहा है क्योंकि अब कॉटन बहुत ज़्यादा ग्रो होने लग गया और यील्ड जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है घटने के बजाय। तो इस, इसका फायदा ये हो रहा है कि अगर आप ऐसे सेक्टर में जहाँ ब्रिंजल है जिसमें बहुत ज़्यादा पेस्ट अटैक होता है, बहुत ज़्यादा लोग खाते हैं, वहाँ ऐसा आप यूज़ कर पाए तो इंडिया में फूड सिक्योरिटी बहुत अच्छी हो जाएगी, इंडिया का ब्रिंजल एक्सपोर्ट भी किया जाने लगेगा और दुनिया भर के कई देशों में ऑलरेडी बीटी क्रॉप्स या फिर जो GM Crops उनको खाया जाता है। तो इंडिया में से टेक्सटाइल इंडस्ट्री ग्रो हुई, उसी तरह से इंडिया की ऑयल सेक्टर भी ग्रो हो सकती है। हमें काफ़ी सारा ऑयल इंपोर्ट करना पड़ता है, तो अगर हम मस्टर्ड की ग्रो करें GM Crops तो हमें समस्या नहीं रहेगी इसको लेके। और बीटी कॉटन की खास बात यह कि बीटी कॉटन इतना सक्सेसफुल हुआ कि उसके बाद सरकार ने इसको लेके प्राइस कंट्रोल मैकेनिज्म ला दिया कि भाई इतने दाम, इतने ही दाम आप बढ़ा सकते हैं, इसके आगे आप इसमें इनोवेशन नहीं कर सकते। और जब भी आप इनोवेशन रोकते हैं तो वो सेक्टर मर जाता है। तो इसी चक्कर में आप देखिए कि सीड के दाम नहीं बढ़ा सकते, कॉस्ट वो सीड की दाम लिमिटेड है, इतने दाम ही सीड के दाम रहेंगे, इतना ही क्रॉप बेच सकते हैं। तो इससे होता क्या है, कंपनीज को लगता है कि भाई हम तो सीड में क्यों और रिसर्च करें, रिसर्च करेंगे तो सीड के दाम बढ़ेंगे, वो खर्चा हम कभी ऊपर कर नहीं पाएंगे, गवर्नमेंट सीड का दाम बढ़ाने देगी नहीं। इस चक्कर में सक्सेसफुल होने के बावजूद भी इन वैरायटीज में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं हो पा रही है और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को लेके जो प्रोटेक्शन की बात थी वो भी नहीं हो पा रहा है। तो इसलिए गवर्नमेंट के भी जो मेजर्स हैं वो उल्टा और इसके विरोध में काम कर रहे हैं, जिस कारणवश हम देख रहे हैं कि जो जो गवर्नमेंट पहले ट्रेड फ्री लेती थी कि भाई आप कितनी प्राइसेस दोगे, कितना फीस आप ले सकते हो इसके लिए, इसको लेके भी क्लैरिटी नहीं है। अगर आप मेहनत करके रिसर्च करके एक एक ऐसा सीड बनाते हैं जो बहुत सारा प्रोड्यूस दे रही है, तो आपके पास ये अधिकार होना चाहिए ना कि भाई मेरा ये जो क्रॉप है आप यूज़ करोगे तो आपको आपके खेतों में महंगा फर्टिलाइजर, महंगा खरपतवार नाशक इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा, तो उसके बदले में मैं एक्स्ट्रा फीस लूंगा, वो तो मुझे मिलनी चाहिए कि मैंने इतना इन्वेस्टमेंट किया है, करोड़ों रुपए लगाए हैं। अब गवर्नमेंट की पॉलिसी ऐसी है, कंपनी को क्लैरिटी नहीं है कि भाई हमें पैसे मिलेंगे भी कि नहीं, कि कितने मिलेंगे। तो ये जो चीज़ें हैं इनकी वजह से इंसेंटिव जो होता है टेक्नोलॉजी डेवलप करने का वो बंद हो गया। कोई पैसे नहीं दे रही गवर्नमेंट, लेने ही नहीं देगी सरकार, तो आप जो निवेश करेंगे, जो आपकी टेक्नोलॉजी में खर्च आएगा वो आप वापस नहीं ले सकते। तो लोग इस चक्कर में, एक कंपनी ने H T B T cotton के लिए अप्लाई किया था कि वो और हर्बिसाइड से भी इसको बचा रही थी, लेकिन अब उस कंपनी ने अपना वो एप्लीकेशन विड्रॉ कर लिया। उसको लग रहा है कि भाई जितना उसका निवेश में खर्चा जाएगा, जितनी सीड डेवलपमेंट में उसको खर्च आ रहा है, वो प्रॉफिट ही नहीं कमा पाएंगे उसके ऊपर, तो वो कभी इन्वेस्ट करेंगे ही नहीं। सेम ऐसी कहानी हमें बीटी ब्रिंजल में देखने को मिलती है, जहां पे प्रोटीन जीन बदल के, जहां बेसिलियस थुरिंजिएंसिस का ही एक क्रिस्टल ऐड किया गया था ताकि ये इसको रेसिस्टेंट देता ब्रिंजल फ्रूट और शूट बॉर्डर से, एफएसबी से। लेकिन यहाँ भी समस्या यही है, इसको क्लियरेंस नहीं मिली। हालांकि जो जीईएसी थी इसने इसको 2009 में क्लियरेंस दे दी थी कि आप आ सकते हैं, आप ग्रो कर सकते हैं, कमर्शलाइज कर सकते हैं, क्योंकि वो सेफ था उनके हिसाब से। लेकिन इतना ज़्यादा पॉलिटिकल और एक्टिविज्म इसके खिलाफ किया गया कि इसके खिलाफ लोगों ने इतने मुद्दे उठाए एक्टिविस्ट वगैरह ने कि गवर्नमेंट ने अपना एप्लीकेशन रद्द कर दिया कि भाई ठीक है ब्रिंजल आप नहीं नहीं ग्रो कर सकते। और उसी टाइम में जो माइक्यो थी इसी कंपनी का बीटी ब्रिंजल बांग्लादेश में ग्रो करने लग गया और बांग्लादेश ने खूब इसको एक्सपोर्ट भी किया। बांग्लादेश में बहुत ग्रोथ हुई है इस बैंगन के उत्पादन की। तो इंडिया ने जो ब्रिंजल ग्रो करना चाहिए था, जो ग्रोथ इंडिया के फार्मर्स को हो सकती थी, एडिशनल इनकम जो हो सकती थी, उनकी क्रॉप प्रोड्यूस बढ़ सकती थी, वो नहीं बढ़ पाए। क्यों? क्योंकि पॉलिटिकल और एक्टिविस्ट दबाव के कारण। तो ये समस्याएं हैं और इसी चक्कर में अब और डेप्थ में जाएंगे अगर, तो जैसे GM टेक्नोलॉजी को लेके GM Crops को कौन फैसला देता है? जीईएसी। हमने जीईएसी को ही डाउनग्रेड कर दिया। अब बोलते हैं कि भाई आप केवल असेस करेंगे, आप क्लियरेंस नहीं देंगे, आप केवल आप असेस करेंगे। तो क्यों? क्योंकि भाई पहले जो साइंस के हिसाब से उन्होंने बात करी, साइंटिफिकली आप ये क्रॉप ग्रो कर सकते थे, लेकिन पॉलिटिकल प्रेशर में उन्होंने कहा गया नहीं हम ये परमिट नहीं देंगे और इसे रोक दिया गया। तो इसी चक्कर में समस्याएं आ रही हैं। अब जो बीटी ब्रिंजल एक आईएआरआई जो इंडिया का रिसर्च इंस्टीट्यूट है वहां से भी आ रहा है, उसके भी फील्ड ट्रायल रोक दिए गए। वो तो सरकारी कंपनी है, वहां तो ना ही आईपीआर का इश्यू है, ना ही लाइसेंसिंग की प्रॉब्लम है, फिर भी उसे रोक दिया गया। ठीक इसी तरह बांग्लादेश ने 2013 में इसे ग्रो किया और वहां बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन हुआ है, उनकी खपत कम हुई है पेस्टिसाइड वीडीसाइड की। GM मस्टर्ड यानी धारा मस्टर्ड हाइब्रिड जो इंडिया में ग्रो किया गया था, ये एक ऐसा हर्बिसाइड टॉलरेंट मस्टर्ड था जिससे कि आप एक एक बहुत समय तक इसको आप ग्रो कर सकते थे और इसमें हर्ब्स का जो बस्ता नाम का जो एक हर्बिसाइड है वो रेसिस्टेंट होता है उससे, मतलब उसको खतरा नहीं होता उससे, वो उसको झेल लेता है अपने आप। तो वो सभी जो टेक्नोलॉजीज डेवलप की गई थी वो अब किसी काम की नहीं रही, क्योंकि इनको परमिट ही नहीं मिलेगा ग्रो करने का, और इंडिया लगातार तेल बाहर से मंगवाएगा। तो जो ऑथर है उनका कहना है कि भाई इस तरह की अगर आप पॉलिसीज बनाएंगे जो एंटी साइंटिफिक है, पॉलिटिकल प्रेशर में आके ले रहे हैं और फ्यूचर को ध्यान में नहीं रखेंगे, जहां आपके पास ज़मीन कम है, किसानों की इनकम बढ़ानी है, तो आपकी GM Crops पे जो इनोवेशन होना था, टेक्नोलॉजी इंडिया की कंपनी खुद की डेवलप होती, यूनिवर्सिटीज़ में रिसर्च होता, वो कुछ नहीं हो पा रहा है। तो ज़रूरत है कि जैसे जैसे GM मस्टर्ड में ये एक बार्नेसिया बास्टा टेक्नोलॉजी के थ्रू ये मॉडिफिकेशन किया गया था, जिसमें आपने सेल्फ पॉलिनेटेड प्लांट के मस्टर्ड ऐड करे थे, ऐसी टेक्नोलॉजी, ये जो टेक्निक्स यूज की गई अब दोबारा यूज नहीं की जाएंगी क्योंकि कोई इंसेंटिव्स नहीं है। और इसके खिलाफ जो मस्टर्ड के खिलाफ खासतौर पे जो विरोध प्रदर्शन था वो ये था कि ये बीटी जीन नहीं है, ये जो हर्बिसाइड टॉलरेंट जो ये स्टेज है ये किसानों के खिलाफ है, मजदूरों के खिलाफ है कि भाई मजदूर काम नहीं करेंगे खेतों में फिर, क्योंकि उनकी ज़रूरत नहीं होगी। ये तो वही बात होगी, कंप्यूटर मत लगाइए क्योंकि फिर कोई बैठ के टेबल पे दो जोड़ दो नहीं करेगा, कैलकुलेटर मत यूज करो क्योंकि कोई और आपके लिए प्लस माइनस नहीं करेगा, उनकी जॉब चली जाएगी। तो ये एक इनोवेशन के खिलाफ एक तरह का स्टेप है। क्या करना चाहिए, एक हमें पहले साइंस को रोकने के बजाय कोई तरीका ढूंढना चाहिए जिससे हम लोगों को एश्योर कर पाएं कि उनकी सेहत पर नुकसान नहीं होगा। हमें एक्टिविस्ट को भी समझाना चाहिए कैसे अच्छे रिजल्ट दिए जा सकते हैं। आप फील्ड ट्रायल्स को अलाउ करो, आप GM फील्ड ट्रायल्स को जो रिसर्च सेंटर्स हैं इंडिया के सरकारी वहां से कर सकते हैं। स्टेट से एनओसी की जरूरत नहीं होनी चाहिए क्योंकि स्टेट में फिर पॉलिटिकल प्रेशर लगेगा, ठीक है। और एक रेगुलेटरी सिस्टम होना चाहिए जो कि डिसाइड करे कि भाई ये क्रॉप सेफ है कि नहीं यूजेज के लिए। अगर ये सेफ है, ग्लोबल स्टैंडर्ड का होना चाहिए वो, ऐसा नहीं कि भाई ऐसी लाइसेंस दे दिया। ग्लोबल स्टैंडर्ड की सारी टेक्निक आप लगाइए, सब कुछ टेस्ट करिए, अगर आपको लगे कि वो रॉबस्ट है और यूज़ किया जा सकता है तो उसको परमिट मिलना चाहिए। लेकिन जो जी इससे भी आरोप लग रहे थे कि भाई आ, उसके खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहा किया चलाया जा रहा था कि वो टेक्नोलॉजी के खिलाफ है, साइंस के खिलाफ है, ऐसी बात नहीं है। हमें साइंटिफिक प्रोसीजर पे भरोसा करना चाहिए। अगर साइंटिफिकली प्रूवन है कि कोई चीज़ अच्छी है तो उसे माना जाना चाहिए। और हमेशा हम एक टेक्नोलॉजी को ब्लॉक कर दें फार्मर्स इंटरेस्ट में तो ज़रूरी नहीं कि फार्मर्स के इंटरेस्ट में हो वो। अगर हमने बीटी कॉटन या ग्रो नहीं करने दिया होता इंडियन फार्मर्स को तो आज कॉटन की ग्रोथ बहुत कम हो गई होती, इंडिया का मार्केट चला गया होता इंडिया के हाथ से। तो इसलिए लेबर कॉस्ट भी बढ़ जाते हैं और अवेलेबिलिटी कम हो जाती है क्रॉप्स की भी। तो इस चक्कर में ज़रूरत है कि हम ढंग से समझें किसानों की इसकी ज़रूरत है। GM ट्रेड्स यानी GM की जो क्वालिटीज़ होती है उससे पानी बचता है, लेबर बचता है, फर्टिलाइजर बचते हैं, न्यूट्रिशन बढ़ता है और यील्ड बढ़ती है, ज़्यादा उपज होती है। इससे किसानों को बहुत फ़ायदा है। तो सभी स्टेक होल्डर्स को समझना ज़रूरी है कि क्यों हमें GM Crops ग्रो करने चाहिए, राइट। और इंपॉर्टेंट क्या है इसके लिए कि हम प्रोपेगेंडा पे ध्यान ना दें और फोकस करें गवर्नमेंट फंड का इस्तेमाल करें रिसर्च करने के लिए, उनके लिए फील्ड ट्रायल्स हो, प्रोत्साहित किया जाए ज़्यादा से ज़्यादा रिसर्च ताकि ज़्यादा से ज़्यादा फंडिंग दी जाए और हमारा रेगुलेटरी सिस्टम ठीक किया जाए ताकि वो बिना किसी दबाव के अगर कोई चीज़ साइंटिफिकली सही है तो उसका इस्तेमाल कर पाए। तो हमें ज़रूरत है इंडिया के फार्मर की कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ाने की, ताकि हमारे फार्मर भी ग्लोबली जैसे दुनिया भर के किसान पैसे कमा रहे हैं, अच्छी ग्रोथ कर पा रहे हैं बिना गवर्नमेंट के ज़्यादा मदद किए, क्योंकि खुद के पास उनकी ऐसी टेक्नोलॉजी हो, खुद के पास ऐसे अच्छे सीड्स हो जिन्हें वो ग्रो कर पाएँ। तो एक्टिविज्म के के सहारा लेने के बजाय हमें साइंस का सहारा लेना चाहिए। स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट को साथ आके इसके ऊपर काम करना चाहिए। और जो एम्बिग्यूटी है, जो इसके ऊपर जो विरोधाभास है कि भाई कंपनीज को लग रहा है उनको पैसे नहीं मिलेंगे, उनको प्रॉफिट नहीं कमाने दिया जाएगा, लॉ हो सकता है कल को चेंज हो जाए, उसको लेकर क्लियर क्लियर मैंडेट आना चाहिए कि भाई हम लॉ हर हफ्ते चेंज नहीं करने वाले, पाँच साल के लिए लॉ रहेगा, अगर इसने अच्छी प्रोड्यूस दी तो इसे जारी रखा जाएगा, आपको इतनी फीस देने दिया जाएगा, इस इस लेवल तक उसके लिए प्रॉपर गाइडलाइंस होनी चाहिए, तभी जाकर हमें जो ये प्रॉब्लम है इससे निपटारा मिलेगा। अगला आर्टिकल जो हमारा आखिरी, वो बात करता है डाइवर्सिटी और Inclusivity के बारे में। अगर हम देखें इंडिया के पॉपुलेशन को तो इतनी ज़्यादा डाइवर्स है, अलग अलग तबके से लोग आते हैं। हमारे यहाँ कास्ट सिस्टम, रिलीजियस डिवाइड बहुत कुछ रहा है, जिसकी वजह से कुछ तबके के लोग आगे नहीं आ पाए, वो अपनी अपॉर्चुनिटीज जो उनके अधिकार है उसका फ़ायदा नहीं उठा पाए, तो वो अभी तक चला आ रहा है। इसको सुधारने के लिए हमने क्या किया, हमने आरक्षण ज्वाइन कराए, सब कुछ, कुछ सुविधाएं दी एडिशनल, लेकिन प्रॉब्लम ये आ रही है कि इक्विटी फिर भी नहीं आ पा रही। क्यों? क्योंकि आपने किसी, मान लीजिए रिजर्वेशन देके, कोई अगर विजुअली इम्पेयर्ड है उसको आपने एडमिशन देके कॉलेज में ले आए, आईआईएम जैसे इंस्टीट्यूशन में ले आए, लेकिन जब क्वेश्चन पेपर आ रहा है तो वहाँ आप ग्राफ्स भर के दे रहे हैं क्वेश्चन पेपर में, तो कोई व्यक्ति अगर देख नहीं पा रहा तो वो कैसे ग्राफ देख के कुछ एनालाइज कर पाएगा? हो सकता है उनका नॉलेज लेवल उतना ही हाई है, ज़्यादा ही बेहतर हो पूरी क्लास के मुकाबले, पर क्वेश्चन पेपर ऐसा सेटअप है जहाँ उनको क्वेश्चन समझ ही नहीं आ सकता, क्योंकि कोई ग्राफ कोई किसी को एक्सप्लेन कैसे करेगा। तो ऐसी प्रॉब्लम्स ना हो, इसके लिए आईआईएम बेंगलोर में, जो कि इंडिया का एलिट इंस्टीट्यूट है, उन्होंने कोशिश करी कि भाई हम जो स्टूडेंट को एडमिट करेंगे उनके लिए स्पेसिफिकली फोकस किया जाएगा, उनके ऊपर इंडिविजुअली भी क्या समस्याएं होती हैं उनको अकोमोडेशन में, एग्जामिनेशंस में। इंडिया में जो लॉ आया था इससे पहले ही इन्होंने, जब इंडिया में person with disability act 1995 add हुआ था, इससे पहले इन्होंने इस स्टूडेंट्स को एडमिट किया था अलग अलग बैकग्राउंड से जिनके साथ डिसेबिलिटी हो तब भी। और 2009 में Inclusivity को और बढ़ाने के लिए आईएमबी ने dedicated officer for office for disability service रखा था, जिसके तहत हर स्टूडेंट को ध्यान में उनके समस्या के हिसाब से अकोमोडेशन दी जाए, फोकस किया जाए, मेंटोर किया जा सके। प्रॉब्लम ये होती है Inclusivity की कि हम समझते नहीं कि भाई फेयरनेस कैसी होती है। जैसे मैंने बताया कि अगर आप एक विजुअली इम्पेयर्ड स्टूडेंट को ग्राफ्स भर के देने क्वेश्चन पेपर में, तो उनको समझ कैसे आएगा कि भाई ग्राफ्स कैसे हैं, वो ठीक से देख नहीं पाएंगे, समझ नहीं पाएंगे। तो उनके उनके लिए क्वेश्चन कुछ ऐसे तरह से बनना चाहिए कि वो क्वेश्चन ही जो आप पूछना चाह रहे हैं, जिस चीज़ का आप टेस्ट कर रहे हैं, वो टेस्ट जिस जिस तरीके से वो बेहतर समझ सके उस क्वेश्चन को, उस तरह से लिया जा सके। ग्राफ्स की बजाय आप हो सके उनसे तो ब्रेल के जो स्क्रिप्ट है उसमें दिया जा सके, इस तरह के ऑप्शंस प्रोवाइड किए जा सके। तो इसके तहत इन्होंने क्या क्या किया, इन्होंने सेंसिटाइजेशन वर्कशॉप चलाए, जो फैकल्टी है उसको बताया कि कैसे आपको अपनी अप्रोच बदलनी चाहिए, इवेल्युएशन के तरीके बदलने चाहिए। एक जो तरीका है स्टूडेंट पेपर लिखेगा आंसर करेगा वही तरीका सही है, ये सही नहीं हो सकता। अक्सर कुछ लोगों को बोलने में समस्या होती है, तो अगर आप ऑरल एग्जाम लेंगे तो फिर वो आंसर कैसे करेंगे। तो एवेल्युएशन प्रोसेस को डाइवर्सिफाई करने की ज़रूरत है। और इसीलिए इन्होंने जो यूनिवर्सल डिज़ाइन अवार्ड दिया गया कि कैसे जो लोग एक्सेसिबिलिटी या यूनिवर्सिटी डिज़ाइन में इक्वालिटी या डिग्निटी बढ़ाएंगे उनको अवार्ड दिया जा सके, इसके लिए उन्होंने अपना एक प्रोग्राम लॉन्च किया आईआईएम बेंगलोर ने। तो इससे हम देखते हैं किस तरह से हम अलग अलग तरह की डाइवर्सिटी को, अलग अलग तरह की Inclusivity को बढ़ावा दे सकते हैं। तो इसने केवल जो डिसेबल्ड स्टूडेंट्स हैं इनके लिए नहीं, डिसेबिलिटी के अलावा आगे बढ़ के भी एस सी, एस टी या ओबीसी कैंडिडेट्स जो हैं उनके लिए एडमिशन कोटाज की बात करी और उनके लिए भी कोशिश की कि उनको भी प्लेसमेंट दिया जा सके अच्छे रोल्स में। इससे हमें क्या पता चलता है कि इस तरह के इंटीग्रेटेड जो अप्रोच है अलग अलग तरह के जो सामाजिक तबके हैं वहाँ से आने वाले स्टूडेंट्स को इंडल्ज करने की, डाइवर्सिटी बढ़ाने की, इससे बहुत ज़्यादा विकास हो सकता है हमारे समाज का भी और उनका भी। तो यहाँ प्रॉब्लम क्या होती है? प्रॉब्लम ये होती है कई जगह फैकल्टी नहीं होती उस पर्टिकुलर कम्युनिटी की। अगर विजुअली इम्पेयर्ड कोई है तो विजुअली इम्पेयर्ड कम्युनिटी का कोई अगर फैकल्टी मेंबर उन्हें पढ़ाएगा तो वो ज़्यादा सहूलियत के साथ पढ़ पाएंगे, ज़्यादा समझ पाएंगे क्या समस्या स्टूडेंट्स की है। तो लेकिन प्रॉब्लम यह है कि वहाँ ऐसे स्टूडेंट्स कम है। तो आईआईएम्स ने कोशिश की गई कि उन्हें नेशनल इंपॉर्टेंस का, का भी दर्जा दिया गया है, नेशनल इंपॉर्टेंस की वो इंस्टीट्यूशंस है। तो वहाँ कोशिश की गई है कि स्टूडेंट्स को बढ़ावा दिया जा सके ताकि वो भी आगे आके फैकल्टी का रोल भी लिया जा सके। जो दो लॉज थे, सेंट्रल एजुकेशन इंस्टीट्यूशन और आईआईएम एक्ट, इनके तहत भी आईआईएम्स ने कोशिश करी कि वो किस तरह फैकल्टी मेंबर्स को हायर करें जो अलग अलग तबके से आए। फॉर एग्जाम्पल चार इन्होंने faculty members S T M S C S T community से हायर किए गए पिछले पिछले साल ही, क्योंकि वहां पर रिजर्व कैटेगरी में स्टूडेंट्स कम है जिन्होंने पोस्ट डॉक या पीएचडी करी हुई है, क्योंकि लोग यहाँ पोस्ट डॉक पीएचडी करने के बजाय जॉब्स लेकर आगे बढ़ना चाहते हैं इकोनॉमिक लैडर में। तो ज़रूरत है कि हम इस तरह के कोर्स भी बनाएं ताकि वो फैकल्टी मेंबर्स हमें अलग अलग कम्युनिटी से मिल सके, ताकि वो स्टूडेंट्स के प्रॉब्लम्स को समझ सकें और जो ऑलरेडी फैकल्टीज हैं जो अलग बैकग्राउंड की हैं उनको हम सेंसिटाइज कर पाएँ, उनको समझा पाएँ किस तरह से उनको अप्रोच बदलनी चाहिए अपनी। तो इसके लिए आईआईएमबी ने एक N S Ramaswamy pre doctoral programme 2019 में लॉन्च किया, जिसके तहत एक इंटरनली फंडेड एकेडमिक और मिलिट्री इनिशिएटिव लॉन्च किया जाएगा, जहां 10 लोगों को जो अंडर प्रिविलेज कैटेगरी से हैं उनको तैयार किया जाएगा कैसे वो डॉक्टरल स्टडीज में अप्लाई कर सके, मतलब पीएचडी या पोस्ट डॉक जो उसके बाद होता है, ताकि आप फैकल्टी मेंबर्स बन पाए और एज अ प्रोफेसर इंस्टीट्यूशन को ज्वाइन कर पाए। क्योंकि लोग अक्सर जिनके पास इकोनॉमिकली ज़्यादा ऑप्शंस नहीं होते वो ऑब्वियसली पीएचडी करेंगे, पोस्ट डॉक करेंगे, काफ़ी टाइम जाएगा, उसके बदले वो जॉब करना पसंद करते हैं। तो इन चीज़ों को सॉल्व करने के लिए इंस्टीट्यूशंस ने कोशिश की इन चीज़ों को बढ़ावा देने के लिए। इस तरह से हम देख सकते हैं आईआईएमबी जो एक ग्लोबल इंस्टीट्यूशन है कैसे एक्सीलेंस को बढ़ावा देने के लिए, मैनेजमेंट में, एंटरप्रेन्योरशिप में बढ़ावा देने के लिए लगातार एक मल्टी डायमेंशनल और इंटीग्रेटेड अप्रोच ले रहा है। किस चीज़ को लेके? डाइवर्सिटी और इंक्लूजन को लेके। यहाँ समझने वाली बात है कि हम इस एग्जाम्पल का इस्तेमाल कर सकते हैं इंक्लूसिव Governance में, Ethics में, कि कैसे आईआईएमबी जैसा इंस्टीट्यूशन जो है बिना सरकार के कोई लॉ बनाए पहले से ही ऐसे स्टेप्स उठा रहा है और जिसको रेप्लिकेट कर सक, हम कर सकते हैं अलग अलग यूनिवर्सिटी लेवल पे, अलग अलग इंस्टीट्यूशंस के लेवल पे। तो आज के लिए ये तीन आर्टिकल हमने डिस्कस किए। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much and have a nice day.